अब हम केपलर के ग्रहों की गति के दूसरे नियम की व्युत्पत्ति करते हैं। मान लीजिए ये सूर्य है और ग्रह इसके चारों ओर एक दीर्घवृत्ताकार पथ पर गति कर रहा है। मान लीजिए किसी समय t पर ये ग्रह ए बिंदु पर है, जिसकी दूरी सूरज से r है। अब हम अल्प समय लेते हैं डेल्टा t। इस अल्प समय में ग्रह गति करते हुए इस P बिंदु पर पहुंच जाता है। मतलब अब यहाँ पर समय है t प्लस डेल्टा टी, और ये बहुत ही अल्प समय था, इसलिए हम ये मान सकते हैं कि दूरी में ज़्यादा परिवर्तन नहीं होगा, इसलिए हम ये दोनों ही दूरी को r मानकर चल रहे हैं। अब A को यदि हम सूरज से जोड़ते हैं और B बिंदु को भी सूरज से जोड़ने वाली एक रेखा खींचते हैं तो हमारे पास एक त्रिभुज मिल रहा है एस ए बी, जिसका क्षेत्रफल होगा इस त्रिभुज का क्षेत्रफल एस ए बी। हमको यह देखना है कि इस पूरे गति में ग्रह का क्षेत्रीय चाल नियत है, जैसे कि केपलर के ग्रहों की गति के दूसरे नियम से हमने जाना। तो यहाँ पर हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो area of triangle S A B, हम जानते हैं किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है हाफ बेस इंटू एल्टीट्यूड। तो यहाँ पर इसका बेस यानी कि आधार ए बी है और ये हाइट यानी कि दूरी ये आर है, तो हम लिख सकते हैं half R cross A B. बच्चों, आर भी एक सदिश है क्योंकि हम यहाँ पर एस से लेकर ए तक की दूरी को दर्शा रहे हैं, तो हम इसे आर सदिश से लिखेंगे। वैसे ही ए से लेकर बी तक की दूरी को भी हम सदिश ए बी के द्वारा व्यक्त कर रहे हैं। अब ए से लेकर बी तक पहुंचने में जो ग्रह द्वारा वेग था उसे हम रेखीय वेग कहेंगे। तो रेखीय वेग v बराबर होगा विस्थापन बटे समय अंतराल, विस्थापन है ए बी और ये अल्प समय अंतराल है डेल्टा टी। तो यहाँ से ए बी बराबर हो जाएगा v इंटू डेल्टा टी। अब यह मान हम इस सूत्र पर रखते हैं तो डेल्टा ए बराबर half R cross V dot delta T. अब डेल्टा टी को हम लेफ्ट हैंड साइड ले जाते हैं तो ये हो जाएगा delta A upon delta T equal to half R cross V.
अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में हम m से गुणा कर देते हैं, तो ये हो जाएगा one by two M R cross M into V. द्रव्यमान और वेग का गुणनफल ये संवेग को दर्शाता है, तो हम लिख सकते हैं one upon two M bracket के अंदर R cross P. R cross P यानी संवेग को जब हम दूरी के साथ सदिश गुणन करते हैं तो वह राशि होती है एंगुलर मोमेंटम, यानी कि कोणीय संवेग। इसे हम L से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे one upon two M into सदिश L। और यह जो राशि है delta A upon delta T, यह समय के साथ साथ क्षेत्रफल में परिवर्तन को दर्शा रही है और इसे हम क्षेत्रीय वेग कहेंगे। तो क्षेत्रीय वेग बराबर होगा one upon two M into L. अब जब ग्रह सूर्य के चारों ओर गति कर रहा है तो इस ग्रह पर बाहर से कोई बल अप्लाई नहीं किया जा रहा है। और हमने law of conservation of angular momentum से जाना कि जब कोई बाह्य बल ना लगे उस कंडीशन में एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड रहता है, यानी कि संरक्षित रहता है, और यही कोणीय संवेग संरक्षण का नियम है। तो जब इस ग्रह पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं कर रहा है तो L constant होगा, नियत होगा। तो यहाँ हम देखें राइट हैंड साइड में ग्रह का द्रव्यमान भी नियत है और L भी नियत है, तो यानी कि राइट हैंड साइड वाली सारी क्वांटिटी एक कांस्टेंट क्वांटिटी है, इसलिए हम लिख सकते हैं क्षेत्रीय वेग बराबर एक नियत राशि। और केपलर की गति के दूसरे नियम से हमें यही सिद्ध करना था कि जब कोई ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार पथ पर गति करता है तो उसका क्षेत्रीय वेग नियत रहता है। बच्चों, गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में हम जो चर्चा कर रहे हैं इसका अनुभव हमने भी किया है। पृथ्वी के लिए हमने भी इस गुरुत्वाकर्षण बल को महसूस किया है। बच्चों, आप जानते हैं कि जब सर आइजैक न्यूटन एप्पल के पेड़ के नीचे बैठे थे और एक एप्पल वहां से टूटा तो वो पृथ्वी की तरफ ही आकर्षित हुआ। उनके दिमाग में तभी तो ये क्वेश्चन आया था कि यह एप्पल और कहीं भी क्यों नहीं गया, ऊपर भी जा सकता था, ये नीचे की ओर क्यों आया। ऐसा आप भी अनुभव करते हैं। जब आप किसी पत्थर को या बॉल को ऊपर की ओर उछालते हैं तो वो अपने आप ही थोड़ी देर बाद नीचे आ जाती है। जब आप उसे वेग देते हैं तो वो थोड़ी देर उस वेग के कारण ऊपर जाती है, लेकिन जैसे ही उस वेग का मान शून्य होने लगता है या फिर आपके द्वारा लगाया गया बल कम होने लगता है, उसके बाद वहां पर पृथ्वी का आकर्षण बल काम करना शुरू हो जाता है और वो पत्थर या बॉल नीचे की ओर आ जाता है।
यदि आप किसी पत्थर को स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ दें, फेंके ना, आप उसे उठा के रखें, यानी कि आप उसे विराम अवस्था में रखें, उसका वेग उस समय शून्य है और जब आप उसे ड्रॉप करते हैं तो वो अपने आप नीचे की ओर चले जाता है। कहाँ? पृथ्वी के पास। वो पृथ्वी से कभी भी अपोजिट डायरेक्शन में नहीं जाता, हमेशा पृथ्वी की ओर ही आकर्षित होता है। और यूँ कह सकते हैं कि इस आकर्षण बल के कारण ही उस पत्थर के वेग में परिवर्तन होता है। उसका वेग शून्य था, लेकिन धीरे-धीरे उसका वेग बढ़ जाता है। वो पृथ्वी की तरफ जब खिंचाता है तो उसका वेग बढ़ जाता है। और न्यूटन के गति के दूसरे नियम से हम जानते हैं बल इक्वल टू द्रव्यमान इंटू त्वरण, यानी जब बल लगाते हैं तो उसके वेग में परिवर्तन होता है और इस वेग में परिवर्तन को हम त्वरण नाम से जानते हैं। अब यहाँ पर जो वेग में परिवर्तन हो रहा है पत्थर के, आपने पत्थर को एक स्थिति पे रखा था, ऊंचाई पे रखा था, वेग शून्य था, लेकिन छोड़ने पर उसका वेग बढ़ता गया और ये वेग किसके कारण बढ़ रहा है? पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। तो इस गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो वेग में परिवर्तन हो रहा है, वृद्धि हो रही है, इसे हम गुरुत्वीय त्वरण के नाम से जानते हैं। और बच्चों, इसे हम अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के स्मॉल लेटर जी से प्रदर्शित करते हैं। तो जब हम गुरुत्वाकर्षण पाठ का अध्ययन करते हैं बच्चों, तो आप जनरली कैपिटल जी और स्मॉल जी में कंफ्यूज हो जाते हैं। इन दोनों के स्थान पर अलग-अलग राशियां लिख देते हैं, कैपिटल जी के जगह पर स्मॉल जी, स्मॉल जी के जगह पर कैपिटल जी, पर इन दोनों जी के अलग-अलग मीनिंग है। जैसे कि कैपिटल जी को हमने पहले भी डिस्कस किया, ये सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है। ये ब्रह्मांड में किसी भी कोने में किन्हीं भी दो पिंडों के लिए, चाहे वो किसी भी आकृति हो, किसी भी आकार के हों, ये एक नियत राशि है और इसका मान है 6.67 point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति के जी स्क्वायर। ये स्मॉल जी किसी भी पिंड के द्वारा किसी दूसरे पिंड पर उत्पन्न त्वरण का मान है और ये डिपेंड करता है उस पिंड पर। और यह गुरुत्वीय त्वरण सदिश राशि है जिसकी दिशा सदैव ही पृथ्वी के केंद्र की ओर होती है, क्योंकि पृथ्वी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है। हम किसी भी पिंड की बात करें, यदि एक पिंड किसी दूसरे पिंड में त्वरण उत्पन्न कर रहा है तो उस गुरुत्वीय त्वरण की दिशा उस पिंड के ओर ही होगी। गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक एसआई पद्धति में मीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है, जबकि सीजीएस पद्धति में सेंटीमीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है। और इसका विमीय सूत्र त्वरण के विमीय सूत्र के बराबर होता है। बच्चों, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है, साथ-साथ आपके, अ, इलेवेंथ के एग्जाम में भी पूछा जाता है। इसका विमीय सूत्र होगा M zero L T minus two.
अभी जो गुरुत्वीय त्वरण है स्मॉल जी और गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी, इन दोनों में भी संबंध है। तो पहले हम इन दोनों में संबंध स्थापित करते हैं और इस संबंध के आधार पर हम पृथ्वी के लिए गुरुत्वीय त्वरण के मान को कैलकुलेट भी करेंगे। बच्चों, ये पृथ्वी है, हमने इसके द्रव्यमान को कैपिटल एम लिखा है और यहाँ पर एक पिंड है जिसके द्रव्यमान को हमने स्मॉल एम लिखा है। बच्चों, अभी तक हम जितनी भी व्युत्पत्ति किए वहाँ पे कैपिटल एम सूर्य का द्रव्यमान था और स्मॉल एम ग्रह का द्रव्यमान था। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर हमने कैपिटल एम पृथ्वी के द्रव्यमान को लिया जबकि पिंड के द्रव्यमान को हम स्मॉल एम से दर्शा रहे हैं। अब ये पिंड मान लीजिए पृथ्वी की सतह से कुछ ऊंचाई पर है, पर यह ऊंचाई पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में बहुत ही कम होगी, इसलिए ऐसा प्रतीत हो रहा है कि यह पिंड पृथ्वी के सतह पर ही रखा गया। अब इन दोनों के बीच में आकर्षण बल कार्य करेगा और जैसे ही हमने गुरुत्वाकर्षण बल के विभिन्न विशेषताओं के बारे में जाना, ये बल केंद्रीय बल होता है, यानी दोनों पिंडों के केंद्र को जोड़ने वाली रेखा पर ही कार्य करेगा। और ये दूरी यानी कि पृथ्वी की इस पिंड से दूरी आर है, जो कि पृथ्वी की त्रिज्या के बराबर ही है। मैंने आपको बताया बच्चों, ये पिंड पृथ्वी की सतह से कुछ ऊंचाई पर रखा है, लेकिन ये इसकी त्रिज्या की तुलना में नगण्य है, इसलिए हम ये मान लिए कि मतलब देखने में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये जो पिंड है वो पृथ्वी की सतह पर ही रखा है, इसलिए इन दोनों पिंडों के बीच की दूरी को हम कैपिटल आर ले रहे हैं, यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या ही ले रहे हैं। अब न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार इन दोनों पिंडों के बीच में लगने वाले आकर्षण बल का सूत्र होगा F equal to G M M upon R square. लेकिन हम न्यूटन के गति के दूसरे नियम से जानते हैं कि किसी भी पिंड पर लगने वाला बल उसके द्रव्यमान और उसके त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। तो हम जानते हैं F equal to M into A होता है। यहाँ पर हम लिखेंगे F equal to M into G, मतलब इस पिंड पर आकर्षण बल के कारण जो त्वरण उत्पन्न हो रहा है उसे हमने g लिया है। तो इस पिंड पर लगने वाले बल को हम लिख सकते हैं F equal to M into G. अब इन दोनों ही समीकरण को हम देखें, ये समीकरण न्यूटन की गति के दूसरे नियम से आया, जबकि ये समीकरण न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के आधार पर लिखा गया। पर ये दोनों ही बल इस पिंड पर लगने वाले आकर्षण बल को ही प्रदर्शित कर रहे हैं। तो समीकरण एक और दो को हम देखें तो हम लिख सकते हैं M G equal to G M M upon R square. यहाँ से स्मॉल एम दोनों पक्षों से कट जाएगा तो हम देखेंगे जी इक्वल टू होगा G M upon R square, और यही जी और जी में संबंध है।
बच्चों, ये इक्वेशन डिराइव करने के लिए भी एग्जाम में आता है कि g और g में संबंध स्थापित करिए। तो यहाँ से हम देख सकते हैं g equal to G M upon R square. और इसके आधार पर हम पृथ्वी के लिए गुरुत्वीय त्वरण का मान कैलकुलेट कर सकते हैं। कैपिटल G का मान हम जानते हैं। यदि हम पृथ्वी का द्रव्यमान पता हो और पृथ्वी की त्रिज्या पता हो तो हम पृथ्वी के लिए गुरुत्वीय त्वरण के मान को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बच्चों, इस चैप्टर में हमको कुछ क्वांटिटीज़ के मान याद रखने होंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते हैं तो कभी ये मान दिए जाते हैं, कभी ये मान नहीं भी दिए जाते हैं। तो इन मान को हमेशा आपको याद रखना है। जैसे कि पृथ्वी की त्रिज्या, पृथ्वी की त्रिज्या 6400 किलोमीटर होती है और यदि हम मीटर में लिखते हैं तो 6.38 point three eight into ten to power six metre लिखा जाता है। पृथ्वी का द्रव्यमान ये 5.97 point nine seven into ten to the power twenty four K G होता है और इस मान को यदि हम इस सूत्र में डालें तो कैलकुलेट करने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी की सतह के लिए प्राप्त होता है 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। और यदि इसे हम सीजीएस पद्धति में लिखें तो, तो 981 सेंटीमीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है। ये मान भी आप याद रखिए, क्योंकि जब न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आएंगे तो इन मानों को कभी आपको सीजीएस पद्धति में भी इस्तेमाल करना होता है और कभी आपको एसआई पद्धति में भी इस्तेमाल करना होता है। और इस प्रकार हम इस सूत्र से देखें तो ये जो गुरुत्वीय त्वरण का मान है ये वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा, मतलब वस्तु किसी भी द्रव्यमान का हो, सभी के लिए गुरुत्वीय त्वरण का मान एक समान होगा पृथ्वी की सतह पर। और यहाँ से हम देखें तो ये केवल डिपेंड कर रहा है पृथ्वी के द्रव्यमान पर और पृथ्वी की त्रिज्या पर। यहाँ पर जो हमने गुरुत्वीय त्वरण का मान कैलकुलेट किया है वो पृथ्वी के लिए कैलकुलेट किया है और इसलिए हम यहाँ पर पृथ्वी के द्रव्यमान और पृथ्वी की त्रिज्या की चर्चा कर रहे हैं। पर हम अन्य पिंड के लिए भी गुरुत्वीय त्वरण का मान कैलकुलेट कर सकते हैं और जिस पिंड के लिए भी आप गुरुत्वीय त्वरण का मान कैलकुलेट करेंगे ये उसके द्रव्यमान और उसकी त्रिज्या पर निर्भर कर रहा है। मतलब वो पिंड का द्रव्यमान कितना है और वो कितना बड़ा है। तो जितना भारी पिंड होगा, जितना बड़ा पिंड होगा, उसकी गुरुत्वीय त्वरण का मान भी अधिक होगा और पिंड जितना छोटे होते जाएगा उसके गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होने लगता है। हमारे पास एक और पिंड है चंद्रमा, हम इसके गुरुत्वीय त्वरण के मान को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। चंद्रमा का द्रव्यमान 7.34 point three four into ten to power twenty two K G होता है और चंद्रमा की त्रिज्या 1.74 point seven four into ten to the power six metre होती है। अब यह मान हम इस सूत्र में रखकर चंद्रमा के गुरुत्वीय त्वरण का मान भी कैलकुलेट कर सकते हैं और जब इन सभी मानों को इस सूत्र में रखा जाता है तो चंद्रमा का गुरुत्वीय त्वरण 1.62 मीटर प्रति वर्ग सेकंड मिलता है। और यदि इसे हम पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान से कंपेयर करें तो ये पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का लगभग एक बटे छः गुना होता है।
हम देखते हैं कि चंद्रमा छोटा है, इसका द्रव्यमान भी कम है, तो इसका गुरुत्वीय त्वरण का मान भी कम हो गया। और किसी वस्तु का भार उसके गुरुत्वीय त्वरण के मान पर भी निर्भर करता है। बच्चों, भार क्या है? भार और द्रव्यमान दो अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं। जनरली हम इन दोनों कॉन्सेप्ट को एक दूसरे में मिक्स कर देते हैं। किसी वस्तु का द्रव्यमान उस वस्तु में पदार्थ की मात्रा है और इसे हम स्मॉल एम से दर्शाते हैं या कैपिटल एम से दर्शाते हैं। लेकिन किसी वस्तु का भार एक बल है, वह बल जिसके कारण वो आकर्षित होता है पिंड की ओर। यदि हम पृथ्वी में भार की बात करें तो भार वह बल है जिसके कारण हम पृथ्वी के केंद्र की ओर आकर्षित होते हैं। वैसे चंद्रमा में भार की बात करें तो वह बल जिसके कारण हम चंद्रमा के केंद्र की ओर आकर्षित होता है। इसका मतलब द्रव्यमान और भार दो अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं। तो चलिए बच्चों, इसी आधार पर मैं आपको एक प्रश्न पूछती हूँ। मान लीजिए एक वस्तु है जिसका भार पृथ्वी पर 60 किलो है, तो जब इस वस्तु को चंद्रमा पर ले जाया जाएगा तो इसके द्रव्यमान पर और भार पर क्या फर्क पड़ेगा? फर्क पड़ेगा भी या नहीं भी पड़ेगा? जैसे कि हम लोग पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं, द्रव्यमान पदार्थ की मात्रा होती है, तो उस वस्तु का द्रव्यमान वही रहेगा जो पृथ्वी पर था, यानी कि चंद्रमा पर ले जाने से वस्तु के द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन जब हम भार की बात करते हैं तो भार बल है, और बल की परिभाषा के अनुसार हम लिखते हैं बल इक्वल टू द्रव्यमान इंटू त्वरण, यानी कि जो बल है वो द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल है। और जब हम भार की बात करते हैं तो ऐसा बल है जिसके कारण वो वस्तु को और अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, और उस आकर्षण के कारण जो वेग में परिवर्तन हो रहा है उसे हम गुरुत्वीय त्वरण का नाम देते हैं। तो हम लिख सकते हैं F equal to M into G, या यूँ कहें भार यानी weight equal to M into G. तो यहाँ पर भार में गुरुत्वीय त्वरण का प्रभाव जरूर पड़ेगा, और हम जानते हैं कि चंद्रमा का गुरुत्वीय त्वरण पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का लगभग एक बटे छः गुना है। तो जो वस्तु पृथ्वी में 60 किलो की थी वो चंद्रमा में 10 किलो की हो जाएगी, क्योंकि यदि हम देखें साठ बटे छः लिखें तो ये 10 किलो का हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने देखा कि भार पर गुरुत्वीय त्वरण का प्रभाव पड़ता है और इसीलिए अलग-अलग पिंडों पर एक ही वस्तु का भार अलग-अलग हो सकता है। अब बच्चों हम जी और जी में अंतर स्पष्ट करते हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में 3 नंबर का पूछा जाता है।
जी और जी में अंतर, जी यानी कि गुरुत्वीय त्वरण, जी यानी कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक।
गुरुत्व के अधीन स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु में उत्पन्न त्वरण को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। एकांक दूरी पर स्थित एकांक द्रव्यमान के दो पिंडों पर लगने वाले आकर्षण बल का आंकिक मान g के बराबर होता है। इसका मान भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न होता है। पृथ्वी की सतह पर g का मान 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। इसका मान समस्त स्थानों पर एक समान होता है, यानी कि g बराबर 6.67 into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति केजी स्क्वायर। इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है। इसका एसआई मात्रक न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी स्क्वायर है। यह एक सदिश राशि है, यह एक अदिश राशि है। इसका विमीय सूत्र m zero L T minus two है। इसका विमीय सूत्र m minus one L three T minus two है।
बच्चों, जी और जी में जो हमने संबंध स्थापित किया था उसके आधार पर हम पृथ्वी के द्रव्यमान को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आइए बच्चों, हम पृथ्वी के द्रव्यमान को कैलकुलेट करते हैं। सूत्र है G equal to G M upon R square और यहाँ से हम देखें तो m बराबर यानी कि पृथ्वी का द्रव्यमान होगा G R square upon capital G। और जैसे कि मैंने पहले ही आपको बोला कि आपको बहुत सारी राशि इस पाठ में याद रखनी होगी ताकि हम आगे के कैलकुलेशंस को आसानी से कर सकें। यहाँ से हम देखें बच्चों तो स्मॉल जी का मान होता है 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड और पृथ्वी की त्रिज्या आर बराबर होती है 6.38 point three eight into ten to the power six metre और कैपिटल जी का मान ये तो आपको याद रखना ही है 6.67 point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति के जी स्क्वायर। और ये सारे मान को जब इस सूत्र में रखते हैं हम तो पृथ्वी का द्रव्यमान हमें मिलता है 5.97 point nine seven into ten to the power twenty four K G. और इसी आधार पर हम पृथ्वी के घनत्व को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बच्चों, घनत्व का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान बटे आयतन। अब यहाँ से हमने पृथ्वी का द्रव्यमान तो कैलकुलेट कर ही लिया है। अब हम पृथ्वी के आयतन को या सूत्र में लिखकर पृथ्वी का घनत्व भी कैलकुलेट कर सकते हैं। हम पृथ्वी को गोल मानते हैं और किसी भी गोल यानी स्फीयर का आयतन का फॉर्मूला होता है four by three pi R cube. मान लीजिए पृथ्वी की त्रिज्या आर है तो हम यहाँ पर सूत्र लिख देंगे four by three pi R cube और यहाँ पृथ्वी का द्रव्यमान लिख देंगे। द्रव्यमान का मान अब हम यहाँ पे इस सूत्र में रखकर और पृथ्वी की त्रिज्या का मान इस सूत्र में रखकर हम पृथ्वी के घनत्व को कैलकुलेट कर सकते हैं।
मान लीजिए हमारे पास पृथ्वी का द्रव्यमान नहीं दिया गया है, उस कंडीशन में भी हम पृथ्वी के घनत्व को कैलकुलेट कर सकते हैं। बच्चों, हम ये सूत्र जानते हैं G equal to G M upon R square. यहाँ से हम देखें तो m upon are square बराबर होगा g upon g। अब इस सूत्र में हम देखें तो आर क्यूब है, आर क्यूब को हम दो भागों में लिख सकते हैं, आर स्क्वायर इंटू are. अब यहाँ से हम देखें m upon are square को हम लिख सकते हैं g upon जी। ये g और, अ, ये स्मॉल जी और कैपिटल जी का मान तो आपको याद रखना ही है हमेशा, तो इस मान को तो हम, अ, याद रखेंगे और इसीलिए इस, अ, मान को हम इस फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं। तो जब m upon are square को हम इससे रिप्लेस करेंगे तो ये फॉर्मूला हो जाएगा d equal to G upon four by three pi R G, और ये 3 ऊपर जाएगा क्योंकि ये डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में है, तो हम लिख सकते हैं d equal to three G four pi G R. और इस प्रकार इस सूत्र से हम पृथ्वी के घनत्व को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बच्चों, पृथ्वी की सतह के लिए गुरुत्वीय त्वरण g का मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है और यह वह त्वरण है जो किसी भी वस्तु में पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण उत्पन्न होता है यदि वस्तुओं को स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ा जाए। अब इसी आधार पर आप मेरे क्वेश्चन का आंसर दीजिए। मान लीजिए आपके पास एक लोहे की बॉल है, भारी होती है, और एक पंख है। बॉल की तुलना में ये पंख बहुत ही हल्का है। यदि दोनों को मैं पृथ्वी की सतह से समान ऊंचाई पर ले जाऊं और उसके बाद ये दोनों को एक साथ हम ड्रॉप करते हैं, अब मुझे ये बताइए दोनों में से कौन पहले पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा? जरूर आपके दिमाग में आंसर आया होगा कि बॉल पहले पहुंचेगी और पंख बाद में पहुंचेगा। तो चलो इस एक्टिविटी को करके देखते हैं। हमने यहाँ पर एक बॉल लिया है और एक पंख लिया है, इन दोनों को हम एक साथ ड्रॉप करते हैं। देखिए, इस एक्टिविटी में हमने देखा कि बॉल पहले पहुँच रही है और पंख बाद में। तो जो हमने अभी थ्योरी पढ़ी, सैद्धांतिक रूप से हमने ये जाना कि गुरुत्वीय त्वरण का मान तो सभी वस्तुओं के लिए एक ही होता है, क्योंकि जब हम g का फॉर्मूला लिखते हैं तो g equal to G M upon R square होता है। यहाँ पे वस्तु के द्रव्यमान का कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, केवल यहाँ पे पृथ्वी का द्रव्यमान, पृथ्वी की त्रिज्या, इन्हीं का प्रभाव पड़ना चाहिए। तो ये दोनों वस्तुओं को एक साथ ही पृथ्वी की सतह पर आना चाहिए था, क्योंकि दोनों ही वस्तुओं के लिए गुरुत्वीय त्वरण का मान 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड है। पर यहाँ पर बॉल पहले आ गई और पंख बाद में।
ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमने इस प्रयोग को इस वायुमंडल में किया जहाँ पर हवा थी, वायु का आवरण था, और इसके कारण ही इस बॉल और पंख पर अन्य फोर्स भी काम करने लगे और उसके कारण हमारी जो सैद्धांतिक थ्योरी थी इस प्रायोगिक निष्कर्ष से मेल नहीं खाई। लेकिन अब इसी प्रैक्टिकल को हम निर्वात में करते हैं, पूरी हवा खाली कर देते हैं और यह पूरा वैक्यूम क्रिएट करते हैं। उसके बाद देखते हैं पंख और बॉल दोनों को एक ही ऊंचाई पर रखते हैं और एक साथ इसे ड्रॉप करते हैं। आइए देखें। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे बॉल और पंख दोनों एक ही साथ पृथ्वी की सतह पर आए, तो हमारी सैद्धांतिक थ्योरी यहाँ पे प्रायोगिक निष्कर्ष से बिल्कुल मेल खा रही है। और यही सत्य है कि पृथ्वी की सतह पर सभी वस्तुओं के लिए गुरुत्वीय त्वरण का मान 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड होगा, चाहे वस्तु का द्रव्यमान कुछ भी हो। तो इसका मतलब ये जी का मान वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा है। तो फिर आइए देखते हैं कि ये जी का मान किन-किन कारकों पर निर्भर करता है। सबसे पहला, पृथ्वी की सतह से ऊंचाई पर, यानी variation of G due to altitude. Next, पृथ्वी की सतह से गहराई पर, यानी variation of G due to depth. और तीसरा है अक्षांश के साथ जी में परिवर्तन, यानी variation of G due to latitude. अब एक एक करके हम तीनों स्थितियों को डिस्कस करते जाते हैं। पृथ्वी की सतह से ऊंचाई के साथ साथ गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन को समझने के लिए सबसे पहले हम पृथ्वी के स्ट्रक्चर को देखते हैं। हम मान लेते हैं कि पृथ्वी गोल है। अब इसकी सतह से ऊंचाई देखनी है। सतह से ऊंचाई का मतलब होता है सतह से दूरी। तो इस तरह से सतह से जितनी भी दूरी आप लेंगे वो सतह से ऊंचाई कहलाएगी। मान लीजिए ये पृथ्वी की त्रिज्या आर है, इसकी सतह से दूरी एच है। तो जब हम वेरिएशन देखते हैं गुरुत्वीय त्वरण के मान में, तो हम देखते हैं कि यह वस्तु पृथ्वी के केंद्र से आर प्लस एच दूरी पर स्थित होना चाहिए, यदि वस्तु की सतह से ऊंचाई एच हो तो। अब हम कंपेयर करेंगे दोनों ही स्थिति में गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होगा।
अब मान लीजिए पृथ्वी का द्रव्यमान m है और पृथ्वी की त्रिज्या r, उसकी सतह पर m द्रव्यमान का कोई वस्तु रखा गया है, तब पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण g का मान होगा G M upon R square. इसे हम समीकरण एक देंगे। अब मान लीजिए इस वस्तु को पृथ्वी की सतह से h ऊंचाई पर ले जाया जाता है, तो पृथ्वी के केंद्र से उसकी दूरी r plus h होगी। उस समय इस स्थिति में पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान को हम g dash से प्रदर्शित करते हैं, तो g dash बराबर होगा G M upon R plus H का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर दूरी r plus h हो गई है, इसलिए हमने यहाँ पर दूरी के स्थान पर r plus h लिखा है। इसे हम समीकरण दो लिख देते हैं। अब यदि हमें दोनों स्थिति पर गुरुत्वीय त्वरण के मान को कंपेयर करना हो तो हम समीकरण दो से समीकरण एक को भाग दे देते हैं, तो g डैश अपॉन जी हो जाएगा G M upon R plus H का square into R square upon G M. G dash upon G होगा R square upon R plus H का स्क्वायर। और इस समीकरण में हम देखें तो राइट हैंड साइड में न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर के मान से कम है, क्योंकि हम डिनोमिनेटर में r के साथ h plus कर रहे हैं, तो ये h कितनी भी छोटी राशि क्यों ना हो, यदि हम उसमें कुछ ऐड कर रहे हैं तो ये वैल्यू r की तुलना में अधिक ही होगी। जब राइट हैंड साइड में न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर की तुलना में कम है तो लेफ्ट हैंड साइड में भी न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर की तुलना में कम होगा, और इसलिए हम लिख सकते हैं g dash is less than g। और हम यूं कह सकते हैं कि पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान घटने लगता है। और इसी समीकरण में यदि h बराबर अनंत हो, मतलब हम किसी पिंड को पृथ्वी से अनंत दूरी तक ले जा रहे हैं, तो इस समीकरण में h बराबर अनंत लिखेंगे तो डिनोमिनेटर का मान भी अनंत हो जाएगा, और किसी भी राशि को यदि हम अनंत से भाग देते हैं तो उसका मान शून्य होता है। तो इस प्रकार g डैश बराबर शून्य हो जाएगा, अतः अनंत पर गुरुत्वीय त्वरण का मान शून्य होता है। इस समीकरण को हम दूसरे रूप में भी लिख सकते हैं। मान लीजिए हम डिनोमिनेटर में आर स्क्वायर कॉमन लेते हैं तो पहले वाले पद में वन बचेगा और सेकंड पद में आर था ही नहीं, तो यहाँ पर होगा h अपॉन are. तो इस प्रकार g dash upon g equal to होगा r square upon r square, ब्रैकेट के अंदर one plus h upon r का होल स्क्वायर। यहाँ से r square r square cancel हो जाएँगे तो g डैश अपॉन जी बराबर होगा one upon one plus h upon r का होल स्क्वायर और जी डैश अपॉन जी बराबर होगा one plus h upon r power minus two. हम डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में लेके गए, इसलिए इसके पावर में माइनस चिन्ह आ जाएगा। अब इस क्वांटिटी को जो राइट हैंड साइड है, इसे हम द्विपद प्रमेय के अनुसार एक्सपैंड करते हैं और जब हम इसे एक्सपैंड करेंगे तो आगे की जितनी भी राशियाँ होंगी इसमें पावर बढ़ते जाएँगे। जैसे कि हम h अपॉन are का स्क्वायर लिखेंगे, h अपॉन are का क्यूब लिखेंगे और इस प्रकार हम देखें तो ये मान कम होते जाएगा क्योंकि h upon r is very very less than one है, क्योंकि h की वैल्यू r की तुलना में बहुत ही कम है। पृथ्वी की त्रिज्या बहुत अधिक है और किसी भी वस्तु को उसकी सतह से ऊंचाई तक ले जा रहे हैं तो यह मान पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में कम ही होगा। और इस प्रकार हम द्विपद प्रमेय के आगे जितने भी टर्म्स होंगे उन सभी को नेग्लेक्ट कर देंगे क्योंकि उनका मान बहुत ही कम है। एक से कम होने के कारण इन सारे मानों को नगण्य माना जाएगा और यहाँ पर हम केवल दो ही पद लिखेंगे और इस प्रकार g डैश अपॉन जी हो जाएगा one minus two h upon r और यहाँ से हम लिख सकते हैं g डैश बराबर g into one minus two h upon r. अब इस स्थिति में g के मान में कितना अंतर आया, इसको निकालने के लिए हम, हम g डैश के मान को g के मान से सब्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि इतना तो क्लियर है कि g डैश यानी कि अभी जो नवीनतम गुरुत्वीय त्वरण का मान है उसमें कमी आ गई है। तो हम यह अंतर ज्ञात करने के लिए हम पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण के मान से इस मान को घटाएँगे। घटाने पर हमें मिलेगा two g h upon r और इस प्रकार g के मान में कमी बराबर होगी two g h upon r. यदि h का मान पृथ्वी की त्रिज्या r की तुलना में नगण्य हो तब हम समीकरण चार का इस्तेमाल करते हैं, अन्यथा हम समीकरण तीन का ही उपयोग करते हैं।